ये फ्रेंड्स एक व्हीकल हमारे पास आई है जिसमें uria की कंजम्पशन नहीं है और पिकअप ऑटोमेटिकली जो है वो ड्रॉप हो जाती है uria की अगर कंजम्पशन नहीं है तो। हम चलिए सॉफ्टवेयर को यहाँ पे हम लोगों ने कनेक्ट करके रखा हुआ है। चलिए फॉल्ट कोड के ऊपर क्लिक करते हैं और फॉल्ट कोड इसमें जो है फोर टू थ्री नाइन, जैसा कि हम देख रहे हैं फोर टू थ्री नाइन ये हमारी डोजिंग एयर असिस्ट वाल्व की एब्सोल्यूट प्रेशर की है। उसके बाद है zero two four three one, ये बहुत सारे जो हैं कोड हैं यहाँ पे, zero one one five, zero one one seven, zero four two eight. तो ये बहुत सारे जो कोड आए हैं ये इसकी वजह से आ गए हैं क्योंकि इसकी uria इंजेक्ट नहीं हो रही है, जिसकी वजह से और भी कोड जनरेट हो जाते हैं। तो हमें क्या करना है सिंपली, चलिए इस जगह पे यहाँ पे हमें दिखाई गई है कि <clears throat> यहाँ पे फोर टू थ्री नाइन जो कोड है वो एक्टिव है। ये जो कोड है वो ब्लॉकेज की वजह से आते हैं। तो हमें करना क्या है फ्रेंड्स, हम पहले डोजिंग कराएँगे इसको, इस व्हीकल को हम डोजिंग कराएँगे और डोजिंग कराने के बाद अगर ये कोड इनएक्टिव हो जाती है और हमारी uria इंजेक्ट करने लगती है तो हमारी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। तो हम यहाँ से देखते हैं कि इसकी जो डोजिंग की प्रेशर है वो कितनी तक जाती है। ये 107 से लास्ट स्टार्ट होती है और ये जाते जाते 600 तक आना चाहिए। तो हमें क्या करना है, जब ये फाइव सिक्स हंड्रेड के आसपास आएँगे उस समय में हमारी पंप की टाइमर स्टार्ट होती है। तो हम देखते हैं यहाँ पे पंप की टाइमर अभी तक हमारी स्टार्ट नहीं है। हम देख लेते हैं 600 के आसपास आते ही ये हमारी टाइमर जो है वो शुरू हो जाएगी और हमारी uria जो है वो पर्ज मतलब डोजिंग करने लगेगी, पर्जिंग स्टार्ट हो जाएगी। चलिए यहाँ से हम देखते हैं हमारी टाइमर देखिए यहाँ पे चलनी शुरू हो गई है और हमारी कोड जो है प्रॉपरली बनी हुई है, बट ये ब्लॉकेज की वजह से ये कोड जा नहीं रही है। बट हमारी सिस्टम जो है वो बिल्कुल सही है, बट ये ब्लॉकेज, एक्सटर्नल ब्लॉकेज के कारण ये प्रॉब्लम आ चुकी है। तो हम चलिए यहाँ से क्या करेंगे, हम injector को यहाँ से देखते हैं। देखिए इस जगह से uria नहीं आ रही है यहाँ पे और एयर भी नहीं यहाँ पे आ रही है और हल्की सी uria दिख रही है जो कि वो जैसे सीपेज होता है उस टाइप की। तो हम क्या करेंगे, एसओबी का एएसओबी जो है उसमें हम वोल्टेज चेक करेंगे। यहाँ पे 24 वोल्ट और 12 वोल्ट आना चाहिए। तो हम यहाँ से देखते हैं, चलिए यह 12 हमें मिल रही है इस जगह पे और 24 भी हम देख लेते हैं। चलिए ये 12 मिले हैं और 24 भी हमारी यहाँ पे अवेलेबल है। तो हम क्या करेंगे, चलिए अब हम uria की जो डिलीवरी लाइन है उसे हम ओपन करेंगे। डिलीवरी लाइन की जो पाइप है उसे हम निकालते हैं। चलिए इसे हम ओपन कर लेते हैं और उसके बाद हम डोजिंग कराएँगे और देखेंगे कि इस डिलीवरी लाइन से हमारी डोजिंग हो रहे हैं या नहीं। चलिए यहाँ पे हम डोजिंग करा लेते हैं, लेकिन आप देखिए यहाँ पे कोड अभी तक एक्टिव में दिख रहे हैं यहाँ पे। चलिए इस जगह पे हमने डोजिंग कराया और इस जगह से चलिए हम देखते हैं कि हमारी uria और एयर, देखिए एयर यहाँ से तो आ रही है बट यहाँ से uria अभी देखिए यहाँ से uria भी आनी शुरू हो गई है।
देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे क्या है, ये uria जो है <clears throat> हल्की हल्की आनी शुरू हो गई। देखिए ये अब कंटिन्यूसली आनी शुरू हो गई। ये uria एयर के साथ इंजेक्ट कर रही है यहाँ पे, मतलब कि हमारी जो भी मशीन के अंदर किसी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं है। DEF की सिस्टम में मशीन में किसी तरह की प्रॉब्लम नहीं है। तो हम क्या करेंगे, अब injector को ओपन करेंगे और injector को ओपन करके हम इसकी पाइप को भी चेक कर लेंगे और इसकी injector को चेक करेंगे कि कहीं ये injector blockage तो नहीं है, ये बंद तो नहीं है, जिसके वजह से ये हमारी uria जो है वो इंजेक्ट नहीं हो रही है। तो हम क्या करेंगे, इस होल में पतली वायर डालकर हम चेक करेंगे और हम मुंह से भी फूंक लगाकर हम देख सकते हैं कि ये, ये हमारी blockage है या नहीं। ये जब आप ऊपर से फूंक मारेंगे तो नीचे की तरफ एयर आनी शुरू हो जाएगी, तो समझ लीजिए इसमें blockage नहीं है। और जब नहीं आएगी तो इसे हमें क्लीन करना है। तो चलिए अब हम यहाँ पे इसे क्लीन करते हैं और मुंह से भी फूंक लगाकर देखेंगे ऊपर से, और अगर नहीं होगी तो हमें इसे क्लीन करना पड़ेगा। इसे क्लीन करने की क्या प्रोसीजर है, देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमें वाटर को पूरा हीट करना है और उसमें इस injector को रख देना है और करीब करीब आधे घंटे तक इसे जो है पूरी तरीके से बॉयल करना है। देखिए फ्रेंड्स, जब हम इसे हीट करने के बाद जब हम नीचे की तरफ ठोकेंगे तो देखिए ये वाइट वाइट जो है वो बाहर आ रहे हैं। ये uria है जो कि उसके अंदर में जम गए हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे पूरी जमी हुई uria इसके अंदर बैठी हुई है, जिसकी वजह से ये लाइन ब्लॉक हो चुके हैं, ये injector ब्लॉक हो चुके हैं। तो इसे हमें चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। हमें क्या है, बस इसे अच्छी तरीके से क्लीन कर लेना है। बस हमारी जब एयर आनी शुरू हो जाएगी तो ये प्रॉब्लम हमारी सॉल्व हो जाएगी। चलिए हम लोगों ने उसे क्लीन कर लिया अच्छी तरीके से। अब हम dosing करा लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, dosing जब कराएंगे हम लगाने के बाद, देखिए हमारी कोड जो है वो inactive हो गए हैं, जैसा कि आप देख रहे हैं। अब हम यहाँ से देख लेते हैं uria इंजेक्ट हो रहे हैं या नहीं। हमारी कोड तो inactive हो गई है, हम देखते हैं यहाँ से uria. देखिए फ्रेंड्स, ये हमारी uria भी इंजेक्ट होने लगी। इसका मतलब अभी हमारी इस व्हीकल में किसी तरह की प्रॉब्लम नहीं है। हमारी जो भी कोड थे वो सॉल्व हो चुके हैं क्योंकि वो inactive हो गए हैं। तो हमें क्या है, सिंपली सबको इरेज कर लेंगे। चलिए अब हम स्टॉप करते हैं dosing को। यहाँ से ऊपर नीचे यहाँ कट कर लेते हैं। नीचे की तरफ देखिए 4239 हमारी inactive है और हम क्या करेंगे, इसे यहाँ से स्टॉप कर लेते हैं dosing को और हम इसे ऊपर ले लेते हैं। ऊपर लेकर हम देखेंगे हमारी जो कोड है, देखिए फ्रेंड्स हमारी 4239 नीचे की तरफ ये हमारी inactive हो गए हैं। ये प्रॉब्लम हमारी सॉल्व हो गई है फ्रेंड्स। अगर ये आपको वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट्स है तो कमेंट्स करें। Thank you.